Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. अगर आप भी यूज करते हो Samsung Galaxy A sixteen five G के फ़ोन तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाले। फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं आपके सैमसंग के फ़ोन में smart call setting के बारे में, कौन से स्मार्ट कॉल फीचर हैं जो आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो सबसे पहला काम, आप अपना फ़ोन डायलर ओपन करिए जिससे कॉल करते हो। अब आप लोगों को राइट साइड सबसे ऊपर कॉर्नर में थ्री डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। सेटिंग्स के ऑप्शन पे जिससे आप लोग क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख पाएंगे कुछ ऐसा इंटरफेस स्क्रीन पे देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे ऊपर है कॉल बैकग्राउंड का ऑप्शन, आपको कॉल बैकग्राउंड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद राइट साइड सबसे नीचे आप देखेंगे बैकग्राउंड का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे राइट साइड सबसे ऊपर प्लस का बटन है, हम प्लस के बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे तमाम टाइप्स के आप लोगों को फोटो सॉरी जो है आपको मतलब फोल्डर वगैरह मिल जाते हैं, जिसमें भी आपका फोटो उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे सेट एज कॉल बैकग्राउंड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। आपका फोटो सक्सेसफुली कॉलिंग स्क्रीन पे सेट हो जाता है। अब इसके बाद बैक आते हैं, यहाँ पे एक option answering and ending calls का, हम इस पर क्लिक करते हैं। इस पर जब आप लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इसमें बहुत से फीचर हैं। पहला ऑप्शन है रीड कॉलर्स नेम अलाउड। अगर आप इस ऑप्शन को ऑन कर देते हैं और इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे ब्लूटूथ या हैंडसेट ओनली सेट कर सकते हैं। जब भी कॉल आएगी तो नाम बोलेगा आपका फ़ोन। आंसर ऑटोमेटिकली, अगर इसको ऑन कर देंगे तो जब भी आपका फ़ोन ब्लूटूथ से कनेक्ट रहेगा दस सेकंड में पहले कॉल आएगी, दस सेकंड फ़ोन बजेगा और दस सेकंड में ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाएगी। इसके बाद है press volume up to answer call. अगर इसको ऑन कर देते हैं तो जब भी कॉल आ रही है आप वॉल्यूम ऊपर वाली बटन जो होती है उसको प्रेस कर देंगे, कॉल आपकी रिसीव हो जाएगी। प्रेस पावर को की टू एंड, इसको ऑन कर देते हैं, जब भी आपको कॉल कट करना रहेगा पावर बटन को आप प्रेस करेंगे, कॉल आपकी कट जाएगी। इसके बाद आपको बैक आ जाना है। यहाँ पे call display while using apps, इस पर आप क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लेफ्ट साइड ऊपर देख सकते हैं फुल स्क्रीन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे कोई भी कॉल आएगा फुल स्क्रीन में शो होगा। पॉपअप पे क्लिक करेंगे ऊपर दिखाई देगा, मिनी पॉपअप में और छोटा ऊपर दिखाई देगा। तो जैसा भी स्टाइल चाहिए आप यहाँ से चूज कर सकते हो।